कि इस्त्री सु नर्म बिबाएचा बृत्यरते प्राण संकटे कि गौंबरा मरारते इंसाया कि नान तम स्या जगर से तम है ऐसी जगह हैं जहां पर जूट बोलने से पाप नहीं लगता अगर पत्री को इस्तरी को जूट बोलोगे तो दोस्त नहीं लगता क्यौंकि देवियों के हरदय में कोई बात नहीं चिपती है कि देवियों का हरद्य इतना कॉमल होता है कैदो बेहन ऐसी बोले अबराहिम गंज गली नमबर में ऐसी गटना हो गई ये बात किसी को मत बताना बुर बुर भास सायली को बताएङगी बगल में ऐसी गटना हो गई है ये बात किसी को मत बताना हो और शाहिली को बताएंगी बिना नियूज के बिना समाचार के पूरे इब्राहेम गंज में बुले चरचा फैल जाएगी इसलिए इनसे जूट बोलने से कोई पाप नहीं लगता है कि देवियों का हरदय तो कूमल होता है बात नहीं चिपती है अगर किशी कन्या का विवाय हो रहा है तोड़ा बहुत जूट बोलने तो पाप नहीं लगता है अगर किशी के प्राण संकट में है हमारे जूट बोलने से उसके प्राणों की रक्षा हो जाती है तो दोस नहीं लगता है किसी गव ब्रामन की हत्या हो रही हो जूट गोल दे प्राण की रक्षा हो जाए तो प्राप नहीं लगता है अब्यापार कर रहे हैं तो थोड़ा बहुत जूट बोल दो तो उसमें भी पाप नहीं लगता है और जादे यूट बोलोगे तो पाप भी लगता है